Welcome to AG chemistry.
पिछले वाले वीडियो में हमने गाय, भैंस, बकरी, भेड़ इन पशुओं के दूध के अंदर वसा, प्रोटीन, लैक्टोज, खनिज पदार्थ इनके बारे में जाना था। आज हम बात करेंगे Market Milk के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। दूध को मार्केट में बेचने से पहले दूध के कुछ वैधानिक मानक दिए गए हैं जो कि अलग-अलग राज्यों में कुछ अलग-अलग होते हैं। ये दूध के वैधानिक मानक क्या होते हैं, इनको हम पढ़ते हैं। आप हेडिंग डाल लीजिए दूध के वैधानिक मानक। दूध के वैधानिक मानक। गाय व भैंस के दूध के वैधानिक मानक अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग निर्धारित किए गए हैं, जिससे दूध में मिलावट को रोका जा सके तथा इसकी गुणवत्ता बनी रहे। राजस्थान में वैधानिक मानक गाय के दूध में जो वसा होती है वो कितनी है, वो है 3.5% और इसके अंदर गाय के दूध में वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा होती है 8.5%। ये तो है गाय का। जबकि भैंस के दूध के अंदर जो वसा होती है वो कम से कम 6.07% तो होनी चाहिए। इसके अलावा जो वसा रहित ठोस पदार्थ है वो होना चाहिए 9%। यानी गाय का जो दूध है उसके अंदर वसा की मात्रा 3.5% कम से कम होनी चाहिए और भैंस के दूध के अंदर जो वसा है वो होनी चाहिए 6.07%। कहाँ पे? राजस्थान की बात कर रहे हैं, राजस्थान में वैधानिक मानक इसके बारे में। अब हम पढ़ते हैं विपणित दूध या मार्केट दूध। विपणित दूध क्या है, मार्केट दूध क्या है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। विपणित दूध से अभिप्राय उस पूर्ण प्रसंस्कृत एवं सुरक्षित दूध से है जो उपभोक्ता को सीधे उपभोग हेतु बाजार में क्रय करने के लिए उपलब्ध, उपलब्ध कराया गया हो। यानी ऐसा दूध जो उपभोक्ता होता है वो बाजार से सीधा ही खरीदता है उसको उपयोग में लेने के लिए। इसमें पशु ब्याने के 15 दिन पूर्व का तथा ब्यांत के तुरंत 10 दिन बाद का दूध सम्मिलित नहीं किया जाएगा। यानी जब गाय ब्याती है तो 10 दिन तक का दूध उसमें काम में नहीं लिया जाएगा बेचने के लिए, और जब गाय ब्याती है उसे 15 दिन का दूध भी पहले इसमें काम में नहीं लिया जाएगा। और इसके अंदर जो वसा और वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा निश्चित होती है। अब कौन-कौन से Market Milk है इस, तो हम बात करेंगे टाइप ऑफ Market Milk।
यानी विपणन दूध के प्रकार, यानी बेचने वाला दूध या मार्केट जो Milk होता है वो कितने प्रकार का होता है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं संपूर्ण दूध, या इसको होल Milk भी कहते हैं। होल Milk क्या है? इसका दूसरा नाम भी है full cream milk. Whole milk या फुल क्रीम Milk, इसमें से किसी भी प्रकार का मिलावट इसमें नहीं किया गया है। इसमें जितना क्रीम होता है या दूध, जो दूध होता है उसमें क्रीम साथ में मिक्स होती है इसके अंदर। स्वस्थ पशु से प्राप्त किया गया वह दूध जिसके संगठन में कोई परिवर्तन नहीं किया गया हो उसको संपूर्ण दूध कहते हैं। संपूर्ण दूध में वसा तथा वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा वो इस प्रकार से होती है, जैसे गाय के दूध में जो वसा होती है वो होती है 3.5% और इसके अंदर जो वसा रहित ठोस पदार्थ है वो होता है 8.5%। जबकि भैंस के दूध के अंदर जो वसा की मात्रा होती है वो 6% होनी चाहिए तथा वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा जो निश्चित रखी गई है वो है 9%। यानी गाय के दूध के अंदर वसा और वसा रहित ठोस पदार्थ कितना है 3.5 तथा 8.5, और भैंस के दूध के अंदर जो वसा तथा वसा रहित ठोस पदार्थ वो है 6 एंड 9। ये संपूर्ण दूध क्या करता है, उपभोक्ता को पोषक तत्वों वाला दूध उपलब्ध करवाता है, अच्छा पोषक तत्वों वाला दूध उपलब्ध कराता है। इसमें किसी भी तरह की मिलावट नहीं की गई है। अगला हम Market Milk बात करते हैं कौन सा है, तो हम पढ़ते हैं मानकीकृत दूध, या इसको बोला जाता है स्टैंडर्डाइज Milk. मानकीकृत दूध क्या है, इसके अंदर क्या है, सभी पशुओं का जो दूध होता है वो मिश्रण किया जाता है और इसमें से जो वसा की मात्रा होती है वो निकाल लिया जाता है क्रीम के द्वारा। तो दो नंबर हेडिंग डाल लीजिए, मानकीकृत या स्टैंडर्डाइज Milk. वह दूध जिसमें वसा तथा वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा दूध से क्रीम निकालकर या उसमें सेपरेटा मिलाकर दूध की न्यूनतम वसा कर दी जाती है five point sorry four point five percent तथा वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा इसमें रह जाती है एट पॉइंट फाइव परसेंट, यानी चार पॉइंट पाँच परसेंट इसके अंदर वसा की मात्रा न्यूनतम होती है। जैसे भैंस के दूध के अंदर सात परसेंट वसा की मात्रा होती है, लेकिन वसा इसके अंदर जो क्रीम के रूप में निकाल कर चार पॉइंट पाँच परसेंट कर ली जाती है तथा वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा आठ पॉइंट पाँच की जाती है। यह है मानकीकृत या स्टैंडर्डाइज Milk. अगला हम बात करते हैं Tond Milk के बारे में। Tond Milk या टोन्ड दूध, ये क्या है, इसके अंदर स्किम्ड दूध पाउडर, जो दूध का पाउडर होता है और वो पानी होता है, इसे दूध में डालकर गर्म करते हैं। गर्म करने से इसके अंदर टोन्ड दूध प्राप्त होता है। इससे क्या होता है, गर्म करने से दूध के अंदर फैट या वसा की मात्रा घट जाती है। जैसे इसको पढ़ते हैं टोन्ड दूध, संपूर्ण दूध में पानी तथा सपरेटा दूध के पाउडर को मिलाकर टोन्ड दूध प्राप्त किया जाता है। इसमें वसा तथा वसा रहित ठोस की मात्रा क्रमशः है, यानी वसा की मात्रा होती है तीन परसेंट, जबकि वसा रहित ठोस की मात्रा होती है एट पॉइंट फाइव परसेंट। यह है टोन्ड दूध, टोन्ड दूध या टोन्ड मिल्क। आगे हम बढ़ते हैं डबल टोन्ड दूध या डबल टोन्ड मिल्क। अब इसका मतलब डबल नाम आ गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वसा तीन से छः हो जाएगी, इसका मतलब ये होगा इससे आधी हो जाएगी। जैसे टोन्ड मिल्क में हमने पढ़ा था वसा की मात्रा कितनी थी, तीन परसेंट, जबकि डबल टोन्ड के अंदर क्या हो जाएगी, वसा की मात्रा एक पॉइंट फाइव। यानी जो टोन्ड दूध में से वसा निकाली गई थी, अब डबल टोन्ड में से और इससे अधिक वसा निकाल ली जाएगी तो उससे भी आधी वसा इसके अंदर हो जाएगी। इसमें वसा तथा वसा रहित ठोस की न्यूनतम मात्रा एक पॉइंट पाँच, यानी वसा की मात्रा इसमें रहेगी डबल टोन के अंदर एक पॉइंट पाँच तथा इसके अंदर वसा रहित ठोस पदार्थ की मात्रा रहेगी नौ परसेंट। ये है डबल टोन दूध। डबल टोन जो दूध होता है ये वजन कम करने वाले लोगों के लिए एक आदर्श दूध है, क्योंकि फैट कम होने के कारण इसके अंदर कैलोरी को ये नियंत्रण करता है। तो जिसको फैट कम करना चाहता है तो वो लगभग डबल टोन दूध का उपयोग करता है। आगे हम पढ़ते हैं पुनः संयोजित दूध या रिकॉन्स्टिट्यूट मिल्क। रिकॉन्स्टिट्यूट मिल्क, इसमें क्या होता है, एक भाग पाउडर का होता है तथा आठ भाग इसका पानी का होता है। यानी इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं कि 100 ग्राम अगर पाउडर है तो इसको 800 एम एल इसके अंदर पानी घोला जाता है। जब दूध के पाउडर को पानी में घोलकर दूध तैयार किया जाता है तो इसे रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क कहते हैं या पुनः संयोजित दूध कहते हैं। इस प्रकार का जो दूध होता है जो दूध की आपूर्ति की कमी को पूरा करता है, यानी जहाँ दूध की कमी होती है उस कमी को ये दूध पूरा करता है। आगे हम पढ़ते हैं पूरित दूध या फील्ड मिल्क। पूरित दूध क्या है, इसके अंदर क्या होता है, पूर्ण रूप से दूध में से दूध वसा को निकालकर उसके स्थान पर वनस्पति वसा को स्थापित किया जाता है तो इसे पूरित दूध कहा जाता है। एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये इसके अंदर जो वनस्पति वसा होती है उसकी मिलावट होती है, तभी इसको भारत में मिलावटी दूध की संज्ञा दी गई है। लेकिन जो यह दूध होता है ये हृदय रोगियों के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, ये पूरित दूध या फील्ड मिल्क। आगे हम बात करते हैं ये जो Market Milk के जो छह पॉइंट हैं या market type of market milk है, ये हमारे छह प्रकार के ही हैं जो पूर्ण हो गए हैं। अब हम बात करेंगे स्वच्छ दूध के बारे में, यानी स्वच्छ दूध की हम परिभाषा पढ़ेंगे कि स्वच्छ दूध की परिभाषा क्या है। तो स्वच्छ दूध की परिभाषा है, हेडिंग डालो, स्वच्छ दूध या क्लीन Milk। स्वस्थ एवं स्वच्छ पशुओं से स्वच्छ वातावरण में साफ हाथों से साफ बर्तन में निकाला गया दूध स्वच्छ दूध कहलाता है। जी हाँ, दोबारा समझो इस चीज़ को आप। स्वच्छ दूध क्या है? देखो, पशु स्वस्थ भी होना चाहिए और स्वच्छ भी होना चाहिए, और जहां हम उसको दूध निकाल रहे हैं वो वातावरण भी क्या होना चाहिए? स्वच्छ होना चाहिए। हाथ भी साफ होने चाहिए और जिसमें हम दूध निकाल रहे हैं वो बर्तन भी साफ होना चाहिए। इस प्रकार का दूध क्या कहलाता है? स्वच्छ दूध कहलाता है। ये स्वच्छ दूध की परिभाषा हो गई। लेकिन हमें पता है कि दूध बहुत कारणों से दूषित भी होता है। लगभग दूध के अंदर तो दूषित होता है उस दो प्रकार की अशुद्धियां पाई जाती है। दूध अशुद्ध होने के कारण लगभग दो होते हैं। दो प्रकार की अशुद्धियां कौन कौन सी हैं? देखो, पहला है प्रत्यक्ष अशुद्धि। प्रत्यक्ष अशुद्धि का मतलब होता है जो आंख से दिखाई देता है, जैसे चारे के तिनके हो गए, बाल हो गए, मक्खी, मच्छर, धूलकण आदि हो गए। लेकिन इनको हम आसानी से छलनी से छान कर निकाल सकते हैं। किनको? प्रत्यक्ष अशुद्धियों को। लेकिन हम बात करेंगे अप्रत्यक्ष अशुद्धियों को। अप्रत्यक्ष अशुद्धि वो होते हैं, इनमें से वे सभी गंदगी आती हैं जो आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, इन्हें सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखा जा सकता है। तो ऐसी अप्रत्यक्ष अशुद्धि कौन सी है? जीवाणु है। ऐसी अप्रत्यक्ष जीवाणु है। तो ये बात हमने आज की है क्लीन Milk और Market Milk की, जो कि एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगले वीडियो वाले अगले वाले वीडियो में हम कुछ और Milk के बारे में नया पढ़ेंगे।